अब दोस्तों बात रही bgmi की, तो कुछ दिन पहले आपको पता है कि जो क्राफ्टन के चेयरमैन थे जो हाईएस्ट लेवल पे, उन्होंने कहा था कि जो क्वार्टर टू में है वो bgmi की सर्विस रिज्यूम होंगी। तो इसी को लेकर एक अपडेट है, इलेवंथ अप्रैल को एक और रिपोर्ट में यहाँ पे कंफर्म किया गया कि जो क्राफ्टन है वो 2023 के क्वार्टर टू में जो सर्विस है उसको यहाँ पे रिज्यूम करने की तैयारी में है। और अब जो क्वार्टर टू है तो उसमें सिर्फ एक ही अपडेट बचा है जो कि 2.6 का ही आएगा, जो 2.7 का अपडेट है वो क्वार्टर थ्री में चला जाएगा जो कि जुलाई में आता है। और इस बार ये जो न्यूज़ आई है कुछ ऐसी वैसी न्यूज़ नहीं है, बल्कि यहाँ पे इतनी एक बड़ी कंपनी है न्यूज़ दी है जो कि सैमसंग है। पता ही होगा आपको सैमसंग कितनी बड़ी कंपनी है। तो ये जो कंपनी है दोस्तों ये क्राफ्टन को भी कुछ ऐसी हेल्प करती है। और रिसेंटली अब यहाँ पे इलेवंथ अप्रैल को इस कंपनी ने कह सकते हो क्राफ्टन की जो क्वार्टर वन की अर्निंग रिपोर्ट आई थी तो उस रिपोर्ट्स में कुछ अपनी फाइंडिंग्स ढूंढ के क्या चीजें रही हैं, क्राफ्टन ने क्या बुरा किया है, वो सब कुछ उन्होंने यहाँ पे एक बना के रिपोर्ट क्राफ्टन को दी, कुछ चीजें जो है वो डिस्कस भी की होंगी। और इस कंपनी ने कहा है कि यहाँ पे जो सर्विस है PUBG mobile India will be resume from quarter two, यानी कि इनका मतलब bgmi से जो, जो सर्विसेज हैं वो रिज्यूम होगा क्वार्टर टू में। जो सैमसंग की कंपनी है उन्होंने अपनी रिपोर्ट में कहा कि उनको अपनी फाइंडिंग्स में पता चला है कि जो क्राफ्टन है वो क्वार्टर टू में जो bgmi की सर्विसेज है उसको यहाँ पे रिज्यूम करे, जिससे उनका जो प्रॉफिट है वो वापस ट्रैक पे आए। क्योंकि लास्ट जो क्वार्टर टू था 2022 का, जब अपने कह सकते हो bgmi ban हुआ था, उससे पहले क्राफ्टन ने यहाँ पे 30 बिलियन पौंड का प्रॉफिट या सेल्स वो यहाँ पे किया था bgmi से सिर्फ।